इस वीडियो में हम letters P, Q और R की sounds सीखेंगे ये है letter P, capital P और small P letter P की sound होती है प जैसे के P, P, Pencil अब आप बताएए P, P, Pencil अब है P, P, Peacock यानि more अब आप कोशिश कीजिए P, P, Peacock यानि more अब है P, P, Parrot P, P, Parrot यानि तोता अब आप बताएए P, P, Parrot यानि तोता अब है P, P, Pineapple पी, P, Pineapple यानि अनानास अब आप बताएए P, P, Pineapple यानि अनानास ये है letter Q, capital Q, small Q letter Q जब भी किसी लफ्स में इस्तमाल होता है तो उसके फोरण बाद हमेशा letter U आता है इसलिए letter Q और U की sound को एकठा जब पढ़ा जाता है तो ये sound होती है Q जैसे के Q, Q, Queen Q, Q, Queen यानि मलका अब आप बताएए Q, Q, Queen यानि मलका अब है Q, Q, Quilt Q, Q, Quilt यानि रजाई अब आप कोशिश कीजे Q, Q, Quilt यानि रजाई अब है Q, Q, Quail Q, Q, Quail यानि बतेर अब आप बताएए Q, Q, Quilt यानि बतेर अब है Q, Q, Quilt Q, Q, Quilt यानि पर अब आप कोशिश कीजे Q, Q, Quilt यानि पर ये है letter R Capital R, Small R Letter R की साउंड होती है र, जैसे के आर, र, र, रैबिट आर, र, रैबिट यानि खरगोश अब आप बताएए आर, र, रैबिट यानि खरगोश और अब है आर, र, रूस्टर आर, र, रूस्टर यानि मुर्गा अब आप कोशिश कीजे आर, र, रूस्टर यानि मुर्गा अब है आर, र, रोज आर, र, रोज्ट यानि गुलाब का फूल अब आप बताएए आर, र, रोज्ट यानि गुलाब का फूल और अब है आर, र, रेन आर, र, रेन यानि बारिश अब आप बताएए आर, र, रेन यानि बारिश तो ये थी लेटर्स पी, क्यू और र की साउंज और उनसे बनने वाली चीजों की पहचान अब आप इस वीडियो को बार बार री प्ले करके इसके साथ साथ पढ़ने की कोशिश जारी रखिएगा इस तरह आप बहुत चल्द इन लेटर्स की साउंज की पहचान के साथ साथ इनसे बनने वाली चीजों की पहचान भी सीख लेंगे